असलाम अलएकुम विवर्स वेलकम बैक है आज की वीडियो एक रिक्वेस्टर वीटियो है इसमें इसला पर इंदियो किया गया है तो आज पिप gloss hasn लेडर में कुली लाइन हो सकती है और शुज़ की लाईन हो सकती है ठीक है और अगर हमें उस पे कोई बलाक मैंन हो वगएरा का बलाक या कोई भी बलाक हमें उस पे add करना है ठीक है तो वो हम कैसे कर सकते हैं और वो बलाक जो है वो fix नहीं होना चाहिए उसका जो interval है वो fix नहीं होगा वो variable होगा मतलब required interval पे हमें उसको अपने alignment में या polyline में उसको add करना है इसके लिए मेरे पास एक list है उसको थोड़ा मैंने modify करवाया है coder से उनका बड़ा शुक्रिया thank you कि उन्होंने मेरी help की और इसके वाज़ा से मैं वो list आप से अभी आप दोस्तों के साथ share कर रहा हूँ इस list का जो link है वो मैं वीडियो की description में दे दूँगा आप अपने requirement के इसाप से इसको use करके देख सकते हैं कि यह कैसे work करती है तो सबसे पहले जो है आपके पास जो भी आपके required interval है वो एक्सल में csv file में होने चाहिए मैं दिखाता हूँ आप लोगों को किस form में होने चाहिए ओके यह आप इसको आप चैनेज कंसीडर कर सकते हैं ठीक है क्योंकि हमारी जो poly line है उसका start जो है वो 0 ही है ठीक है और वो जितने भी kilometer में आपका data है आपने उसको इस अधरा से prepare करना है जहां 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 पर आपको requirement है block add करने की वहां वहां पर वह station जो है आपने यहां पर एक्सल स्टीट में entry कर लेना है और यही requirement थी अगर हमें एक्सल फाइल से इसको insert करना हो एक ही दफा विरियेबल चेंजिज को वेरियेबल ब्लाग को वेरियेबल चेंजिज पर हमने add करना है तो वह कैसे का सकते हैं तो मैंने ये एक अज्यूम डेटा लिया इसके लिए क्योंकि डेटा मुझे नहीं सेंड किया गया था सिर्फ यह कैड फाइल दी गई थी जो आपने अभी मेरी PC स्क्रीन पर देखी है और जिस पर हम यह टेस्ट करेंगे डेटा सबसे पहले क्या है यहां पर हमारे चैनेज हैं और चैनेज के स सकते हैं ठीक है तो इसको मैं क्लोज करता हूं उसके बाद यह हमारी ड्राइंग है जिस पर हमें यह requirement है इसके लिए मैंने यह तीन ब्लाग बनाए हुए है ठीक है आप अपने हिसाब से कोई भी किसी भी किसम का ब्लाग बना सकते हैं और ब्लाग बनाने के लिए आपने ब्लाग क्रीएंड हो जाएगा तो मैं जसके समझाने के लिए एक ब्लाग क्रीय करके दिखा देतूं आपको dei मैं जहां से बी टैप करता हों और यहां से मैं इस B2 और A के नाम से तो ये ब्लाक आप बाद में डिलीट भी कर सकते हैं अगर आपने अटन्टिफिकेशन के रखने हैं तो आप रख भी सकते हैं ट्राइंग में कोई प्राब्लम नहीं है ठीक है ओके तो अभी हम अपनी लिस्प जो है IBL IBL जैसे ये कमांड हमने दी है तो यहाँ पे ये मेन्य उपन हो गया है कि आप अपनी फाइल जो है वो सेलेक्ट कर ले तो मेरे पास ये जो है जो आजियूम डेटा से मैंने फाइल बनाई है CSV मैं इसको ज़स्ट क्लिक करता हूँ उपन करता हूँ और यहाँ पे मैं अपने पोली राइन पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे ये जो बलाग थे ये हमारे जो जो चैनेज हमने वहाँ पे टाइप की थी एक्सल सीट में वो यहाँ पे सेम स्टेशन पे यहाँ पे डेटा इंजर्ट हो गया तो इसमें यही रेक्वायर्मेंट थी के एक्सल फाइल से आप अपना डेटा को कैसे इसमें लेके आ सकते हैं तो आप अपने हिसाब से इसको यूज करके देख सकते हैं अमीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा video देखन एक एकली है थैंक यू आपीस